एक दिन की बात होती है तिमबक्तून और मैड मैक्स इमली के घर जा रहे होते हैं तिमबक्तून मैड मैक्स से पूछता है बॉस हम इमली के घर क्यों जा रहे हैं तो मैड मैक्स बोलते हैं तिमबक्तून आज का दिन बहुती स्पेशल है आज इमली ने हम दोनों को और वीर को अपने घर डिनर पर बुलाया है फिर Mad Max शरमा कर बोलते हैं तुम्हें पता है मुझे इमली बहुती ज़ादा पसंद है फिर तिमबक्टून भी बोलता है कि हां Mad Max इमली बहुती ब्यूटिफुल है फिर Mad Max तिमबक्तून को मुक्का मार कर बोलते हैं चुप हो जाओ इमली की तारिफ सिर्फ मैं कर सकता हूँ इमली सिर्फ मेरी है फिर अचानक से Mad Max के हाथ पर बहुत तेस खुजली होती है और वे अपनी पावर वाच उतार कर तिमबक्तून को पकड़ा देते हैं और बोलते हैं इसे सम्हाल कर रखना इसमें मेरी सारी पावर्ज है तो तिमबक्तून बोलता है ओके बॉस मैं इसे सम्हाल कर रखूंगा फिर वे इमली के घर पहुत जाते हैं वहाँ पर वीर भी आया हुआ होता है फिर इमली टीनों को डिनर कराती है और बोलती है मुझे शादी करने का मन हो रहा है तो तुरंथ ही टीनों बोलते हैं कि हाँ इमली हमें भी तुम से शादी करनी है तो इमली बोलती है पर मैं तो किसी एक से ही शादी कर सकती हूँ पर मुझे तिमबक तून से शादी नहीं करनी उसकी शकल बहुती बुरी है ये सुनकर तिमबक तून को बहुती बुरा लगता है फिर इमली सोच में पढ़ जाती है कि मैं वीर और मैड मैक्स मेंसे किस से शादी करूँ दोनों के पास ही बहुत लगता अच्छी पावर्स हैं दोनों मेरा बहुती अच्छे से ख्याल रखेंगे फिर इमली बोलती है मैं आप दोनों से एक एक क्वेस्चन पूछूंगी जो सही जवाब देगा मैं उस से शादी कर लूँगी तो पहले वे वीर से पूछती है वो कहती है कि वीर चलो इस पिच्छर को देखकर कार्टून का नाम गैस करो तुम्हारे पास सोचने के लिए 10 सेकिन है तो दोस्तों आप भी सोचिए इस कार्टून का नाम क्या हो सकता है आपके पास भी 10 सेकिन है तो फ्रेंड्स क्या आपको इसका आंसर पता लगा तो वीर इसका सही जवाब दे देता है इसका सही जवाब है निंजा टर्टल्स फिर इमली अगला क्वेशन मैड मैक से पूछती है वो बोलती है कि चलो अब आप इस पिचर को देखकर कार्टून का नाम ग्येस करो तो मैड मैक स बोलते हैं अरे इमली ये क्या बच्चो वाला क्वेशन पूछा है ये तो बहुत ही इजी था तो इसका सही जवाब है टॉम एंजेरिक कार्टून तो दोस्तो आपने भी क्या अपने अंसर बिल्कुल सही कमेंट कर दिये थे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए तो मैड मैक्स और वीर दोनों ही सही जवाब दे देते हैं इमली बोलती है ये तो बड़ी मुश्किल हो गई आप दोनों ने ही सही जवाब दिया है फिर इमली बोलती है चलो मैं दोनों से ही शादी कर लेती हूँ मेरे दो-दो हस्बिन हो जाएंगे वाओ इमली बोलती है चलो वीर और मैड मैक्स हम कल की शादी कर लेते हैं और फिर चलो शॉपिंग करने चलते हैं तो पीछे ख़ड़ा तिमबक्तून ये सब देखकर बहुती जादा चिड़ जाता है फिर उसे याद आता है कि उसके पास मैड मैक्स की पावर वाच है तो वहें दोनों को नंगा कर देता है और इमली को किड्नैप करकर ले जाता है और अगले दिन उससे शादी के मंड़क में ले आता है और उससे शादी कर लेता है वीर और मैड मैक्स दोनों रोने लग जाते हैं बंटी पंडित बन जाता है तो दोस्तों कैसी लगी आप को इस चोरी कमेंट करके जरूर बताईए थैंक्स पर वाचिंग